आलो दोस्तों, आज देवाना एक बहुत दुखी है, इसलिए दुखी है कि कल का जो एक स्पाइक आया, डाटा में एक स्पाइक आया, 435 न्यू कोरोना केसेस इन इंडिया, और उनमें से 20 से ज्यादा लोग कल मर गए, उनकी डेथ हुई कल, यह इसलिए हुआ कि हम सोशल गैदरिंग को नहीं छोड़ रहे हैं, जब तक हम सोशल गैदरिंग को नहीं छोड़ेंगे, तब तक यह कंट्रोल में नहीं आएगा, हमें physical distance maintain नहीं करना है हमें social gathering को छोड़ना है दिल्ली में जो gathering हुआ इसलिए दिल्ली में दिल्ली एक बहुत बड़ा hot spot हो गया ICMR ने 10 hot spot धून निकाला है केरला में दो जगे पे, महरास्टर में दो जगे पे UP में दो जगे पे, दिल्ली में दो जगे पे मध्यप्रदेश में एक जगे और कल का incident जो बता रहा है 13 incident आसाम में है ये भी हो सकता है कि आसाम का एक दो जगे hot spot बन सकता है तो हमें क्या करना चाहिए इस मुशिबत से एक बहुत बड़ा आफ़द है हमें ज्यादा से ज्यादा testing कराना चाहिए हमें infected human being, uninfected human being को isolate करना है testing is must, more and more testing South Korea का day threat इसलिए कम है क्योंकि ये ज्यादा से ज्यादा testing करा है तो हमें भी उसी दीशा में जाना है उसके लिए हमें क्या चाहिए हमें पैसे चाहिए हमें labs चाहिए यानि कि lab space चाहिए instrument चाहिए और manpower चाहिए जितने भी ICMR lab है या medical colleges है इंडिया में सबको आप testing center खोल दीजिए जितने भी BSC, MSC onampladder है उनको आप रोजगार दीजिए उनको training दीजिए फिर उनसे testing कराईए यह जितना जल्दी हम testing करा सकते उतना जल्दी हम testing कराएंगे यह एक सुजावे ICMR को और government of India को इस दोरान जो हमारा leadership पे उनको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है मैं आसा करता हूँ ज़्यादा सी ज़्यादा मेहनत करें आलसपन से काम नहीं चलेगा दोस्तों धन्यवाद